आपको द्यान होगा कि जब आपने 2014 मई में हमें जिम्मेदारी सोंपी थी तब विश्व की अर्थववस्था में ब्रिक्स के समंद में यह आम चर्चा थी कि ब्रिक्स में जो आई अक्षर है जो कि आई अक्षर इंडिया से जुड़ा हुआ है लोग कहते थे कि ब्रिक्स में जो आई है वो लुड़क रहा है लगातार दो साल के देश व्यापी अकाल के बावजुद भी पिछले ढ़ाई वर्सों में आप सब सबासो करोर देश वासियों के सहयोग से आज भारत में ग्लोबल एकोनामी में एक ब्राइट स्पॉट अर्थात चमकता सितारा के रूप में अपनी उपस्थिती दर्ज कराई है ऐसा नहीं है कि यह दावा हम कर रहे हैं लेकिन यह आवाज इंटरनेशनल मोनिटरी फ़न आएम एफ और वर्ल बैंक से गुंज रही है भानो भाईयों विकास की इस दौर में हमारा मूल मंत्र रहा है सबका साथ सबका विकास यह सरकार गरीबों को समर्पित है और समर्पित रहेगी गरीबी के खिलाप हमारी लड़ाई का मुख्य शस्त्र गरीबों का देश की अर्थ विवस्ता एवं संपन्नता में सक्रिय भागेदारी यानि गरीबों का ससक्ति करन गरीबों का एमपावर्मेंट इस प्रयास की जलक आप लोगों को प्रदानमत्री जन्धन योजना जन दन से जन सुरक्षा योजना आर्थिक गतिविध्यों के लिए प्रदानमंत्री मिद्रा रून योजना दलित आदिवासी और महला उद्यमों के लिए स्टैंड़ इंडिया योजना गरीबों के घर तक गैस का चुला पहुँचाने के लिए प्रदानमंत्री उजवला योजना किसानों की आमदनी सुरक्षित करने के लिए प्रदानमंत्री फसल भिमा योजना और प्रदानमंत्री कृसी सिंचा योजना उनको अपने खेतों से ही सही उपज पाने के लिए सोईल हेल्थ काड योजना और सही उपज का सही दाम पाने के लिए ई नाम अर्थात राष्ट्रिय कुशी मजार योजना इन सब में ये साफ नजर आता है कि सरकार गाउं गरीब किसान को समरपित है मेरे प्यारे देशवासियों पिछले दश्कों में हम यह अनुभव कर रहे है कि देश में ब्रश्टाचार और काला धन इन बिमारियों ने अपनी जड़े जमाली है और देश से गरीबी हटाने में यह प्रश्टाचार यह काला धन यह गोरक धन्दे सबसे बड़ी बाधा है एक तरप तो विश्व में हम आर्थी गती में तेजी से बढ़ने वाले देशों में सबसे आगे हैं दूसरी तरप ब्रश्टाचार की ग्लोबल रैंकिंग में दो साल पहले भारत करीब करीब सोवे नमर पे था देव वर्शों में अनेक कदम उठाए डेर सारे कदम उठाने के बावजुद भी अब हम चत्तरवे नमर पर पहुँच पाए यह बात को दर्शाता का है कि प्रश्टाचार कितने व्यापक रुप में देश में बिचा हुआ है प्रश्टाचार की बिमारी को कुछ वर्ग विशेश के लोगों ने अपने स्वार्थ के कारण फैला रखा है गरीबों के हक को नरजर अंदाज कर यह खूद फलते फुलते रहे हैं कुछ लोगों ने पद का दुर्पयोग करते हुए इसका भरपूर फाइदा उठाया दूसरी तरफ इमांदार लोगों ने इसके खिलाब लड़ाई भी लड़ी है देश के करोडों नागरिकों ने इमांदारी को जी करके दिखाया है हम प्राय यह सुनते हैं कि गरीब एक आटो ड्राइवर अपनी गाड़ी में छुट गई सोने की आबुशर वारे बैक को उसके असली मालिक को कैसे ढूंडता है और लोटाता है कई बार हम सुनते हैं कि कोई टैक्सी ड्राइवर यात्रियों का कुछ सामान अगर छुट जाता है मोबाइल फोन रह जाता है तो अपने खर्चे से उनको ढूंडे जाता है और पहुचा देता है अरे सबजी बेचने वाला भी सामान दुकांदार भी अगर ग्राहक से गलती से ज़्यादा पैसे ले लिए तो उसको भी बुला करके लोटा देता है मेरे प्यारे देश्वासियों इस बात का ये सबूत है कि हिंदोस्तान का सामाने से सामाने नागरिक इमानदार है लेकिन मेरे प्यारे देश्वासियों हर देश के विकास के इतिहास में ऐसे एक्षन आये है जब एक शक्तिशाली और नेड़ा एक कदम की आवश्शक्ता महसूस की गई इस देश ने ये वर्षों से महसूस किया है कि प्रस्टाचार, कालाधन, जाली नोट और आतंगवात ऐसे नासूर हैं जो देश को विकास की दोड में पीछे धगेलती है समाज को अंदर ही अंदर खोकरा कर देती है मेरे प्यारे देश वासियों, आतंगवात की भायनक तो कौन नहीं जानता है कितने निर्देश्ट लोगों को मौत के घाट उतार दिया जाता है लेकिन क्या आपने सोचा है कि इन आतंगवात को पैसा कहां से मोहिया होता है सीमा पार के हमारे शत्रू जाली नोटों के जरिये नकली नोटों के जरिये अपना धंदा भारत में चलाते हैं और यह सालों से चल रहा है अनेक बार 500 और 1000 रुपिय की जाली नोटों का कारोबार इसके करने वाले भी पकड़े गए हैं लाखो करोडों की नौटी जब तक ही गई है बहनोग्यों एक तरफ आतंकवात और जाली नौटों का जाल देश को तबाह कर रहा है दूसरी और ब्रश्टा चार और काले दूटी चुनवदी देश के सामने बनी हुई है संभालने के तुरंद बार ब्रश्टा चार और काले धन के खिलाब लड़ाई की शुरुवात करते हुए अनेक भावी कदम उठाए जैसे काले धन की जाज के लिए सुप्रीम कौट के पूर्वजेज की अधिक्स्ता में S.I.T. का घठन किया विदेशों में जमा काले धन के लिए 2015 में मजबूत कानून बनाने का हमने काम किया काले धन को विदेशों से वापिस लाने के लिए विबिन्द देशों के साथ टैक्स समझोतों में हमने परिवर्तन किया नए समझोते किये अमेरिका सहीत विबिन्द देशों के साथ सूचना आदान पुदान इंफरमेशन एक्षेंज करने का प्रावधान किया ब्रश्टा की बेनामी संपत्ति को रोकने के लिए अगस्त 2016 में एक और बजबुत कानून इन सारे कानून से एक बहुत बड़े चोड दरवाजे को बंद कर दिया रहा देश में अगोशित आय को पैनल्टी के साथ गोशित करने की योजना में काफी बड़ी मात्रा में अगोशित आय उजागर हुई मेरे प्यारे देश वाजियों इन सारे प्रयासों से पिछले धाई साल में ब्रश्टा चारियों से करीब करीब सवा लाग करोड रुपिया ये कमर कम नहीं है सवा लाग करोड रुपिय का काला धन बाहर लाया गया है ऐसे करोडों भारत लासी जिनके रग रग में इमानदारी दोड़ती है उनका मानना है कि प्रश्टाचार, काले धन, बेनामी संपत्ती, जाली नोट और आतमवाग के खिलाब निरनाहेक लड़ाई होनी चाहिए कौन इमानदार नादिक ऐसा होगा जिसे अपसरों के घर बिस्तर के नीचे से या जग़ जग़ बोरियों में करोडों रुपियों पाने जाने की खबर से पीड़ा नहोती हो आज देश की मुद्रा व्यवस्ता का हाल यह है कि देश में कूल सिक्रों और नोटों की जो मुल्य है उसमें पान सो और एक हजार रुपिया वाले नोटों का हिस्सा लगभग असी से नव्वे प्रतिशक तक पहुँच गया है देश में कैश का अधिक सर्कुलर्शन का एक सीधा समन ब्रश्टाचार से है ब्रश्टाचार से अरजित कैश का कारोबार मंगाई अरभिया असर पैदा है इसकी मार गरीबों को जिन नहीं पढ़ती है इसका सिधा प्रफाव गरीब और मद्यमबर की खरीदने की शक्ति पर पढ़ता है आपका भी स्वयम कानुबह होगा जब मकान खरीदने जाते होंगे जमीन खरीदने जाते होंगे तो आपसे जब सौधा होता होगा तब कहते होंगे कि कुछ धन चेक में लेंगे और ज्यादातर कैश में मांगी जाती होगी इमानदार व्यक्ति के लिए कुछ भी खरीदना एक मद्यमबर के व्यक्ति को घर भी खरीदना हो तो उसके पास काले धन नहीं है तो मुसिबत हो जाती है कैस के इस धन्दे के कारण मकान, जमीन, उच्च शिक्षा, चिकिस्षा ऐसे अनेक सिवान को उन वस्तुओं को इन कारणों से उनकी मुल्य में कृत्रिम व्रिद्धी भी होती है आर्टिफिशल इंक्रीज होता है प्रस्टाचार से जमा किया गया धन हो या काला धन हो ये दोनों बेनामी हवाला कारोबार को भी बल देते हैं और हम जानते हैं हवाला का उप्योग आतिंक्यों ने हथ्यार की परित फरुक में भी किया है चुनावों में काले धन के प्रभाव की चर्चा ये कोई नई बात नहीं है भरसों से हो रही है बहनोर भाईयों देश को ब्रश्टा चार और काले धन रुपी दिमक से मुक्त कराने के लिए एक और सक्त कदम उठाना जरूरी हो गया है आज मद्यरात्री यानि आठ नवंबर दोजार सोला कि रात्री को बारा बजे से वर्तमान में जारी पान सो रुपए और एक हजार रुपए के करंसी नौट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे यानि ये मुद्राएं कानूनन अमान्य होगी पान सो और एक हजार रुपए के पुरानी नौटों के जरिये लेन देन की व्यवस्ता आज मुद्रात्री से उपलब्द नहीं होगी ब्रश्टा चाले धन और जाली नौट के कारोबार में लिप्त देश विरोधी और समाज विरोधी तत्मों के पास मुझूद पान सो रुपए हजार रुपए के पुराने नौट अब केवल कागज के एक टुकडे के समान रह जाएंगे ऐसे नागरीक जो संपत्ती महनत और इमानदारी से कमा रहे हैं उनके हितों की और उनके हक की पूरी रक्षा की जाएगी ध्यान रहे कि एक सो रुपए पचास रुपए बीस रुपए दस रुपए पांच रुपए दो रुपए और एक रुपिया का नोट और सभी सिक्के नियमित है और लेंदेन के लिए उपयोग हो सकते हैं उस पर कोई रोक नहीं है हमारे या कदम देश में ब्रस्टाचार काला अधनिवं जाली नोट के खिलाब हम जो लड़ाई लट रहे हैं सामाने नागरिक जो लड़ाई लड़ा है उसको इससे ताकत मिलने वानी है इन दिनों में देश वाचियों को कम से कम तकलिप का सामना करना पड़े इसके लिए हमने कुछ व्यवस्था की है पांसो और एक हजार रुपे के पुराने नोट दस नवंबर से लेकर तीस दिसंबर दो हजार सोला तक आप अपने बैंक या डागगर पोस्ट ओफिस के खाते में बीना किसी दिमा के जमा करवा सकते हैं आपके पांस लगभग पचास दिनों का समय है अतह नोट जमा करने के लिए आपको अफरा तफरी करने की कोई आवशक्ता नहीं है आपकी धनरासी आपी की रहेगी आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है पांसो रुपे या एक हजार रुपे के पुराने नोटों को खाते में डाल कर आप अपनी जरूरत के अनुसार फिर से निकाल सकते हैं केवल शुरू के दिनों में खाते में से दनरासी निकालने पर प्रती दिन दस अजार रुपिया और प्रती सब्ताब भी सजार रुपिय की सीमा तै की गई है ऐसा नए नोटों की उपलब्दता को ध्यान में रखते हुए किया गया है इस सीमा में आने वाले दिनों में बुद्धिक कर दी जाएगी खाते में जमा करने की सुविधा के साथ साथ एक दूसरी सुविधा भी दी जा रही है तत्काम आवशक्ता के लिए पांथ सो और एक हजार रुपिय के पुराने नोटों को नए इवं मान्ने नोट के साथ 10 नवंबर से 30 दिसंबर तक आप किसी भी बैंक या प्रमूख और उपडाबगर हेड पोस्ट ओफिस और सब कोस्ट ओफिस के काउंटर से अपना पहचान पत्र जैसे की आधार कार्ड मतदाता कार्ड यानि के वाटर कार्ड राशन कार्ड पासपोर्ट पैन कार्ड इत्यादी सबूत की रुप में पेश करके आप नोट बदल सकते हैं प्रारम में 10 नवेंबर से 24 नवेंबर तक 4,000 रुपिया तक के पुराने 500 एवं 1,000 रुपिये के नोट बदले जा सकते हैं 15 दिनों के बाद यानि 25 नवेंबर से 4,000 रुपिये की सीमा में बृद्धी कर दी जाएगी ऐसे लोग जो इस समय सीमा के अंदर अर्थात 30 दिसंबर 2016 तक पुराने नोट किसी कारणवस अगर जमान नहीं कर पाए उनको 500 और 1,000 रुपे के पुराने नोट बदलने का एक आखरी अवसर भी दिया जाएगा ऐसे लोग रिजर्व बैंक के निर्धारित अफिस में अपनी राशी एक गोशना पत्र यानि डिकलेरेशन फॉर्म के साथ 31 मार्ज 2017 तक जमा करवा सकते हैं 9 नवंबर और कुछ ठानों में 10 नवंबर को भी ATM काम नहीं करेंगे प्रारम में ATM से प्रती काड प्रती दिन निकाली जा सकने वाली राशी की सिमा 2000 रुपया रहेगी फिर उसे कुछ अवदी के बाद बढ़ा कर 4000 रुपया कर दिया जाएगा वैसे तो 500 और 1000 रुपय के पुराने नोट आज रातरी 12 बजे से कानूनी तोर पर खत्म हो जाएंगे परंतु सामान्य जन जीवन की जरुनोतों को ध्यान में रखते हुए मानविय दृष्टुकों से हमने इस प्रक्रिया में शुरू के 72 घंटों में यानि के 72 अवर्ष मतलब की 11 नवंबर की रातरी 12 बजे तक नागरिकों के लिए कुछ विशेश विवस्ता की है जैसे 11 नवंबर की रातरी 12 बजे तक सभी सरकारी अस्पतालों में बुक्तान के लिए पूराने 500 या 1000 रुपिये के नोट स्विकार किये जाएंगे इससे वैसे परिवार जिन में कोई बिमार है उन्हें उप्चार में कोई बादा ना आए ऐसे कारी अस्पतालों में ये दिए दवाई की दुकान की ववस्ता है तो डॉक्तर के दिये गए पर्चे पर पांसो और हजार के पुराने नोटों से दवा खरीदने की सुविधा भी 72 घंटे तक उपलबतर हैगी ऐसे ही 11 नवंबर की रात्री 12 बजे तक रेलिवे के टिकेट बुकिंग काउंटर सरकारी बसों के टिकेट बुकिंग काउंटर और हवाई एड़ो पर एरलाइस के जो टिकेट बुकिंग काउंटर पर केवल टिकेट खरीदने के लिए पुराने नोट अर्थाद पांसो और हजार रुपिय के नोट स्विकार करने की छूट होगी ऐसा हमने उन परिवारों की जरुरतों को देखते हुए किया हैं जो इस समय यात्रा कर रहे होंगे केंद्र अत्वा राज्य सरकार द्वारा प्रमानित कोपरेटिव की दिन्चेरिया की वस्तों की दुकान जैसे केंद्रिय भंडार, सफल और दुगद विक्रे केंद्र, मिल्क पावर, ऐसे स्थानों पर भी ग्यारा नवंबर की राद बारा बजे तक पुराने पांसो और हजार रुपे के नोट्स फिकार करने की छूट होगी इस दौरान इन समस्थानों को प्रती दिन अपने स्टॉक और विक्री की सुचना रजिस्टर में रखनी होगी सार्वजनिक शेत्र पॉब्लिक सेक्टर के पैट्रोल एवं सी एंजी गेस्टेशन रिटेल आउटलेट जहां पर पैट्रोल डीजर और सी एंजी गेस्ट की विक्री के लिए भी ग्यारा नवंबर की राद बारा बजे तक पुराने पांसो और एक हजार रुपे के नोट्स फिकार करने की छूट होगी इस दौरान प्रती दिन अपने स्टॉक और विक्री की सुचना रजिस्टर में रखनी होगी शब्दा गुरू, मशान गुरू, क्रेमेटोरियम ऐसी जगों पर भी ग्यारा नवंबर की राद बारा बजे तक पुराने पांसो और एक हजार रुपे के नोट्स फिकार करने की छूट होगी अंतराश्टे हवाइडों पर विदेश से आ रहे, अब विदेश को जा रहे लोगों को अगर उनके पांस पुराने पांसो और एक हजार के नोट है तो ऐसे नोटों की पांच हजार रुपिया तक की राश्टी को नई एवं मान्य करन्सी नोटों से बदलने की सुविधा दी जाएगी अंतराष्टिय परेटकों को अंतराष्टिय हवाई एड़ो पर विदेसे मुद्रा या पांच हजार रुपिय तक के पुराने नौटों को नई एवं मान्य करंसी नौटों से बदलने की सुविधा दी जाएगी इन सारी सुविधाओं के अलावा मैं यह स्पस्ट करना चाहूंगा कि इस पूरी प्रक्रिया में नौन कैश लेन देन में यानि चेक से पेमेंट हो दिमांड राप से पेमेंट हो डेवीट या केडिट कार से पेमेंट हो अत्वा इलेक्ट्रोनिक फंट रांसफर में कोई जलता था वैसा ही चालू रहेगा इन सारे इंतिजाम के बावजूद हमारे इमांदार देश वास्यों को अगर तकलिप का सामना करना पड़ा तो अनुबव यह बताता है कि इस देश का सामान्य नागरिक देश की भलाई के लिए त्याग करने और कठिनाई सहने के लिए कभी भी पीछे नहीं रहता है जब मैं सुनता हूँ कि कोई गरिब विद्वा एलपीजी सबसीजी छोड़ने में आगे आती है यह त्याग एक रिटायर स्कूल टीचर में भी पाया जाता है जब वो पैंशन से स्वच भारत कोश में अपना योगदान देने को आगे आता है जब हम यह सुनते हैं कि गरिब आदिवासी मां बकरी बेचकर सोचाले बनाने के लिए पैसे लगा देती है एक फोजी अपने गाउं को स्वच गाउं बनाने के लिए 57,000 रुपे का दान देने के लिए आगे आता है मैंनो देह देखा है कि देश के सामान्य नागरी की एक ही तमन्ना है कि वह कुछ भी कर गुजरने को तयार है बस देश का कल्यार हो अतह, ब्रस्टाचार, काला धन, जाली नोट और आतंगबाद के खिलाब जंग में हम लोग थोड़ी सी कठिनाई वह भी कुछ दिनों के लिए तो जेल ही सकते हैं मेरा पूरा विश्वास है कि देश का प्रत्येक नागरीक प्रस्टाचार के खिलाब सुचिता के इस महायग्य में एक जूढ हो करके, मिल करके, खड़ा होगा मेरे प्यारे देश वास्चियों, दिवाली के पर्व के बाद, अब इमानदारी के इस उत्सों में, प्रामानित्ता के इस पर्व में, आप बढ़ चड़ करके हाथ बटाएं मेरा पुरा विश्वास है, कि देश के सभी राजनितिक दल, राजनितिक कायर करता, सामाजिक, एमम सैक्षनिक संस्ताई, मीडिया, समाज के सभी वर्ग, इस महान कार्य में, सरकार से भी ज़्यादा बढ़ चड़ करके, भाग लेंगे, सकारत मन भुमिक आदा कराएंगे बना के ही रहेंगे, मेरे प्यारे देश्वासियों, ये बाते जब समय मैं आपके सामरे रख रहा हूं, इसी समय सरकार के अलग अलग विभाकों को भी जानकारी हो रही है, बैंक हो, पोस्ट आफिस हो, रेलवे हो, अस्पताल हो, उनके अधिकारियों को भी, इस विशे की इसके पहले कोई जानकारी नहीं मिली है, क्योंकि इस काम में गोपनियता बहुत ही आवशक थी, ऐसी स्थिति में, रिजर्व बैंक, सभी बैंक्स और पोस्ट आफिस को कम समय में बहुत सारी विवस्था करनी उनके सामने है, काम बहुत बड़ा है, इस विवस्था में कु बैंक ने ये फैसला लिया है, कि नव नवंबर को सभी बैंक पब्लिक कारे के लिए बंद रहेंगे, नागरिकों को असुविदा होगी, मेरा पूरा भरोसा है, कि बैंक और पोस्ट आफिस के काम करने वाले सभी साथ ही, देश हिच में, इस पवित्र कारेकर को सफलता पूर्वक परिपूर्ण करेंगे, भुत्काल में उन्होंने ये करके दिखाया है, मेरा जंता जनार्दन से इतना ही आगर है, कि सभी नागरीक धाईगे रखते हुए सभी बैंक्स और पोस्ट आपिस के अधिकारियों को सहयोग करें, यही मेरी उन्हसे आगरपुर विननती है, बहनों भाईयों, समय समय पर मुद्रा व्यवस्था को धान में रखकर, रिजर्ब बैंक केंद्र सरकार की सहमती से नए अधिक मुल्य के नोटों को सर्कूलेशन में लाता रहा है, 2014 में रिजर्ब बैंक ने 5,000 और 10,000 रुपिये के करेंसी नोट का प्रस्ताव सरकार को बेजा था, जिसे हमारी सरकार ने विचार विमर्ष के बाद अस्विकार कर दिया था, अब इस पूरी प्रक्रिया में रिजर्ब बैंक द्वारा 2,000 रुपिये के नए नोट के प्रस्ताव को स्विकार किया गया है, पूरी तरह से नए तोर पर डिजाइन किये गए 500 रुपिये और 2,000 रुपिये के नए नोट, नए करेंसी नोट अब सरकुलेशन में लाया जाएगा, रिजर्ब बैंक अपने पिछले अनुभ़मों को ध्यान में रखते हुए, करेंसी सरकुलेशन में अधीक मुल्यों के नोटों का हिस्सा अब एक सीमा के अंदर ही रहे, इसके लिए रिजर्ब बैंक आवश्चक प्रबंद करेगा, अंत में, मेरे प्यारे देश वासियों, मैं यह दोहराना चाहता हूँ, कि किसी देश के इतिहास में ऐसे ख्षन आते हैं, जब हर व्यक्ति यह मैसूस करता है, कि उसे भी उस ख्षन का हिस्सा बनना है, उसे भी राष्ट हित में, राष्ट निर्मार में अपना योगदान देना है, परन्तु ऐसे ख्षन हर किसी की जिन्दगी में गीने चुने ही आते हैं, आज समय हमें फिर से एक अवसर दे रहा है, हर सामान्य नादिक, ब्रस्टाचा, काला ध्रम, जाली नोड के खिलाब, इस महायग्य में, इस लड़ाई में, अपना योगदान दे सकता है, बहनों और भाईयों, आप से इस प्रक्रिया में, जितना सहयोग मिलेगा, सुद्धी करण उतना ही सफल होगा, देश के लिए, यह चिंता का कारण था, कि प्रस्टाचार, और काले धन को, जीवन का एक सहज हिस्सा मान लिया गया था, यह सोच, आज हमारे राजनेतिक, सामाजिक और प्रशाचानिक, जीवन को, दीमक की तरह खाये जा रहा है, शासन व्यवस्ता का कोई भी अंग, इस दीमक से अच्छूता नहीं है, समय समय पर हमने देखा है, कि भारत के सामान्य जन्मानस को, अगर ब्रश्टाचार, और कुछ दिनों की अस्विदा में से, एक को चुनना हो, तो बेहिचक, मैं कहता हूँ बेहिचक, मेरे देश का इमानदा नागरीद, अस्विदा को तो चुनेगा, लेकिन तरश्टाचार को कदापी नहीं चुनेगा, आपसे मैं फिर एक बार आवाहन करता हूँ कि, आईए, जैसे आपने दिवाली के पर्व में, अपने घर और आस्पडोस की सफाई की, वैसे ही सफाई के काम को आगे बढ़ाते हुए, हम इस महायग्य में, अपनी भी कुछ आहूती डाल कर, इसे सफल बनाएं, इतने बड़े देश में, इतनी बड़ी सफाई के महापर्व में, अज़सुविधा को ध्यान में न रखते हुए, आईए, सभी वी सुचिता की दिवाली बनाएं, पुरे बिश्व को भारत की से मामदारी का उत्सव दिखाएं, पुरे देश में प्रामानिक्ता का पर्व मनाएं, जिससे बर्ष्टा चार पर लगाम लग सकें, काले धन पर नकेल कच सकें, जाली नोटों का खेल खैलने वालों को लेश्त नाबुत कर सकें, जिससे की देश का धन, गरीबों के काम आ सकें, हरिमानदार नागरिक को देश की संपन्दता में, उसकी उचीत हिसेदारी मिल सकें, आने वाली पीधी, गर्व से अपना जीवन जी सकें, मैं आप सब के सहयोग के लिए, पुरे विश्वास के साथ, सबासो करोर देश वाच्चों की मदद से, बश्चा चार के खिलाब, इस लड़ाई को और आगे ले जाना चाहता हूँ, मुझे विश्वास है, आपका साथ, आपका सहयोग, हमारी आने वाली पीजियों के लिए, प्रेरख बनेगा, बपिर एक बार, आपका अरुदाई से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, भारत माता की जै, मेरे प्यारे देश वास्ति करते हैं। Today, I will be speaking to you about some critical issues and important decisions. Today, I want to make a special request तो आल यो. यो में रिखुर्टा ओन्हे का यूमिक सिटूमिस अचान इजब्र मेल 2014 में आप्तिर अमार्ने त मेले प्रेंग ठेशित की. इजने प्रावा इंधिस इन उन्में की इंधिस एक उन्हें की इंब्र आवे इंदे हैंग्ड़ूर्टै। जो करहाते हैं ज करते हमस्तों तो फस्फूल मेर्बाद करते हैं, एफ एंदीस ह्ट आप करते हैं. इश अग्सम banana अग्स्ट करएप बारिपोटने... इस उती उता जूकति हैं तो यह वह का decir फितलंग सबस्क्या कि अच्टैनसी बेस्ड को हैं. and the world bank in this effort for development our motto has been sabka saath sabka vikas we are with all citizens and for development of all citizens this government is dedicated to the poor it will remain dedicated to them in our fight against poverty our main thrust has been to empower the poor and make them active participants in the benefits of economic progress the pradhan mantri jandhan yojana the jana suraksha yojana the pradhan mantri mudra yojana small enterprises the stand up india program for dalits adivasis and women the pradhan mantri ujwala scheme for gas connections in the homes of the poor the pradhan mantri fasal bhima yojana and pradhan mantri krishishin chai yojana to protect the income of farmers the soil health card scheme to ensure the best possible yield from farmers fields the enam the national marketplace scheme to ensure farmers get the right price for their produce these are all reflections of this approach in the past decades the specter of corruption and black money has grown it has become the effort to remove poverty and black money on the one hand we are now you